हेलो एंड वेलकम टू माई यूटूब चैनल स्वात्पनारसी यह एक तेशी रेस्पी का चैनल है आज हम बनाने चल रहे हैं पोहा कटलेट पोहा कटलेट बनाने के लिए हमें चाहिए पोहा पोहा को कुछ लोग चूड़ा भी बोलते हैं हमने पोहा को धोके साफ कर लिया है पानी से और पांच मिनट इसमें पानी एड करके भिगो दिये थे अब हमने इसमें का पानी निकाल लिया है चलिए अब हम बनाना आपको पताते हैं बनाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे पोहा, पोहा डालने के बाद हम इसमें डालेंगे दो उबले हुए यालू, जिसे हमने पहले उबाल की छिलकाउ दालिया था, अब हम इसमें एड करेंगे जिमला मिर्च आधा, बारिक कटा हुआ एक प्याज, बारिक कटी हुई एक मिर्ची हरे, दो चम्मच मुंफली के दान जिसे हमने पून के कुट लिया है, अब हम इसमें एड करेंगे एक चम्मच सक्कर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच खटाई, जिसे कुछ लोग अमचुर पाउडर भी बोलते हैं, थोड़ा सा इसमें एड करेंगे हम लाल मिर्च, आधा ऐक चम्मच अयग करेंगे जीरा, स्वादうんसा और नमक Fine protocol, चलिए हम इसे अच्छे तरह के हाथ हो से मिलावारिया है इस तरह से कुछ मिक्स करते हुए हमें फोड़ते हुए मिलाना है ध्यान रखिएगा कि पूरे को हम अच्छी तरह से हमें मिला लेना है हमने इसे कुछ इस तरह से मिला लिया है आपको भी ऐसे ही मिला लेना है मिलाने के बाद थोड़ा सा लेके गूल शेप देते हुए इस तरह से गूल से देते हुए कुछ हाथो से दबाना है टिक्की का सेप देना है अब एक चॉपिंग बोर्ट पर हम कुछ इस तरह से कर लेंगे ऐसे ही आपको सारे बना लेना है इस तरह से हमने सारे बना लिये हैं, आपको भी इसी तरह से सारे बना लेना है, देखिया हमारा पुड़ा बन के तयार है, गैस पे हमने पैन चढ़ा के आयल ले लिया है, आयल को हम गर्म होने देते हैं, गैस को मेडियम फ्लंपे ही रखेंगे, आयल हमारा गर्म हो गया है, अ अब हम चाहिए इसे फ्राई करना बताते हैं आपको कुछ इस तरह से इसमें रखना है फ्राई करने के लिए पांच मिनट तक हमें उसी साइट छोड़ देना है इसे समर समर पे आप इसे इसे हिलाते रहेंगे तो आपका ये क्रिस्पी दलेगा चलिए अब हम दूसरी साइट भी से पलटके पका लेते हैं इस साइट देखिए कुछ इस तरह से हमारा आया है ऐसे ही दूसरी साइट भी हमें पका लेना है देखिए पूरा हमारा गोर्डेन कलरका हो गया है ऐसे ही दूसरी साइट भी गोर्डेन कलरका हो जाना चाहिए अब हमारा पोहा कट पलेट बिल्कुल तयार है चलिए अब हम आप इसे किसी बटन में निकाल लेते हैं, देखिए कितनी अच्छे से तला गया है, पोहा कटलेट हमारा बन के बिल्कुल तयार है, आप इसे चटनी के साथ सॉफ कर सकते हैं, एक बार इसे आप जरू ट्राइ किजिएगा, अगर आपको अच्छा लगे तो कॉमेंट बग्स म आपको देखने के को मिलती रहेंगे, चलिए मिलते हैं हम आपसे नेश्ट वीडियो में, थांक्यो फार वचिंग